बिसमिल्ला रह्मान ररहीम असलाम अलेकुम यू आर लिसनिंग तो मुहमसलीन इफ यू लाइक मैं वारत प्लीज शेरिंग वीडियो विद फ्रेंट्स वाई लेविए क्मेंट्स एंड नाओ लेट्स मूव तो आवर टॉपिक आज हमने data communication का जो लेक्श स्टार्ट करना है इसमें हम standard study करेंगे और हम सिखेंगे कि standard क्या होती है VID senator की type की तो कि ने होती और है हूँ हम सबसे पहले standard की definition देख लेती है A standard provides a model for development that makes it possible for a product it work regardless of individual manufacturer यहां पर वो कहता है कि a standard provide a model for development that makes it possible for a product to work regardless of their individual manufacturer किसी भी चीज़ को यकीनी बनाने के लिए जो standard है वो एक model फराम करता है to work regardless of the individual manufacturer और उस manufacturer के work की बनाने पर जो किसी भी चीज़ को यह किसी भी नेक्टर को create कर रहा है वाइ standards are essential यहां इस standard के हमें जरूत कब बेश आती है तो आप देख लेते हैं यहां पर study करते हैं कि standard के हमें कब-कब जरूत होती है तो creating and maintaining an open and competitive market for equipment manufacturers यहां पर कहता है कि एक competitive market होता है यह आप देखे creating and maintaining के बनाना और फिर से बरकरार रखना ठीक है creating and maintaining an open and competitive market competitive market होता है कि मुकाबलाती market for equipment manufacturer equipment होता है बनावट manufacturer जो चीज़ बनाता है standard क्या काम करता है standard जो होता है वो कोई बिगर चीज़ बनती है market में तो market में आपको पता ही कि बहुत ज़्यदा मुकाबलाता है market में लोग और भी चीज़े बना रहे होती है तो जो manufacturer होता है वो चीज़ की एक ऐसी बनावट पैदा करता है कि वो चीज़ बन भी जाए और फिर वो परकरार भी रहे market में आगे पीछे ना हो यानि कि उसका standard जो है वो कम ना हो basically standard का लफज आपने अपनी रोल मारा की जिलगी में भी सुना होगा कि आप वैसे भी कि चीज़ कहलेते हैं कि आपकी यार इस बाद में standard नहीं है या आपकी जो यह जीज़ है इसमें अथेंटिक नहीं है standard नहीं है इसमें ठीक इसनी value नहीं है standard का मैंसे बहुत सकते हैं value तो किसी भी चीज़ कोई भी अगर manufacturer को चीज़ क्रियेट करता है बनाता है तो उसको उसका यही प्लैन होता है कि मेरी जो चीज़ है उसकी बनावट जो है वो ऐसी हो जो वर्क करें वो अच्छी तरह करें ताके मेरे जो competitive market है यानि मुकाबलाती market मेरे साथ है उन से हटके हो मेरे चीज़ ताके मेरे चीज़ ज्यादा यूज़ हो इसी competitive market की वज़ए से हमें standard की जरूद पेश आती है अब हम standard की example देख लेते हैं यह standard की example है कि यहां पे आप देख लें कि नोट्स जो है वो connect हुए होएं कि यह 4 नोट्स यह और 3 नोट्स यह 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 यानि standard को मैंने basically network create की है standard कैसे use होगा यहां पे अब देखें basically यह 4 नोट्स आपस में 3 नोट्स के साथ connect हुए हैं तो अगर एक company ने इस तरह का network बनाया कि 4 नोट्स हैं और 3 नोट्स के साथ उन्होंने connect करके एक network बना लिया तो देखें हर नोट्स जो है वो अपनी एक एक links जो है वो next वारे नोट्स के साथ attach कर रहा है ठीक है तो अब देखें यह जो चीज़ बनी होई है इसका क्या standard है इसका क्या standard है अब अगर मैं यहां पे आपका और example शो करूं यहां पे आप देखें के यह मेरे पास 4 नोट्स हैं और 3 नोट्स हैं वो पीछे वाली बिल्कुल नोट्स बिल्कुल सेम हैं लेकि आप मार्किट में एक company ने यह network बना है एक ने यह network बना है तो देखें दोनों में से standard किसका है लोग किसकी तरफ जाएंगे लोग उसकी तरफ जाएंगे जहां पे उसका less expensive हो खर्चा काम हो ठीक है अब यहां पर अगर देखें इस network में उसको बहुत जादा communication wire यूज़ करन यह less expensive होगा और काम भी fast होगा तो standard basically यह जार करता है अब आप देख लिए कि इसको बनाने में अब एक company ने यह network create की है एक company ने यह network create की है तो देखें काम दोनों ही same करते हैं नोड्स दोनों ही same है लेकिन इस company ने network बनाया है उसमें wire बहुत कम use हो रही है जो use करेगा और यह network है यह महगा भी होगा तो अब देखें यह दो network है तो इन दोनों में से standard किसका है standard इस network का ज्यादा है क्योंके यह less expensive है इसमें links वह भी कम use हो रही है और data communication होगी हो भी बहुत fast होगी तो इस तरह से standard का जो concept है अब हम standard की types देखते हैं और फिर हम इसकी definition देखेंगे standard type de jorge standard और de facto two type के standard होते हैं de jorge standard और de facto तो अब हम सबसे पहले de jorge standard की definition देख ले थे हैं कि de jorge standard क्या होता है de jorge standard standard that have been legislated by an officially recognized regulation body वो कहता है कि जो de jorge standard होता है ये एक ऐसा standard होता है जो legislated होता है कनून साजी ठीक है यानि कि एक कनून के तहत बनाया गया हो ठीक है standard that have been legislated standard एक कनून लगता है by an official recognized regulation body officially तोरपल बनायता है regulation body के जरी अब हम de facto standard की definition देख लेती है कि de facto standard क्या आपता है तो आई हम सबस्पहले इसकी definition देखते है अब यहां पर देखें वो कहता है कि de facto standard एक ऐसा standard होता है जो जिस पर कोई कनून साजी नहीं होता ठीक है लेकिन यह इसका use जो होता है वो legislated वाले standards से ज्यादा होता है तो आप यहां पर देखें कि अगर एक वाप यह कह रहा है कि standard not approved by an organizer body कोई एक standard किसी भी organized body से approved नहीं है ठीक है कि कोई भी इंप्रूव चुल्दा अधारे से वो standard create नहीं हुआ but have been adapted as a standards through their widespread use लेकिन जो यह standard है वो एक महारत रखता है through their widespread use लेकिन उसको standard समझा जाता है क्योंकि वो बहुत ज्यादा इस्तमाल हो रहा है ठीक है तो defacto standard कि आप एक असान सी example ऐसे भी ले सकते हैं याणि कि दो companies है एक company registered शुदा है और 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 इस शुदा है जिसे हम कहते हैं तो दूसरी company registered शुदा नहीं है तो अगर एक company ने एक standard की कोई चीज बनाई है दूसरी company ने वही चीज अपने standard से बनाई है लेकिन दूसरी company legislated शुदा है तो अगर इस company की जो डिजिस्टर शुदा नहीं है चीज ज्यादा यूज हो रही है तो wide spread यूज यानि बहुत ज्यादा यूज हो रही है तो यह हमारे defacto standard होगी कि एक चीज जो है वो recognize शुदा भी नहीं है और्गनाईज शुदा भी नहीं है लेकिन फिर भी wide spread यूज हो रही है तो वो हमारे defacto standard कलाएगी I hope कि आपको एकस लेक्चर की समझाई होगी नेक्स्ट वीडियो में जरूर मिलेंगे तब तक अपना ख्याल रखिएगा अलाँ आफीज